Jodhpur में बात करते हैं तो यहाँ भी 10 नवंबर को महापौर के चुनाव होने और हमारे सहयोगी Jodhpur से जुड़ गए हैं राजीव गौड़। राजीव, क्योंकि 10 को महापौर का चुनाव होना है, स्थिति बनाई जा रही है और क्या कुछ राजनीति चल रही है, क्या कुछ गठजोड़ चल रहा है Jodhpur में?
देखिए कहीं ना कहीं ये देखिए बस तैयार है और यहाँ से पार्षद जितने भी जो Congress के हैं उनकी बाड़ेबंदी जो है यहाँ Jodhpur में अब तक जो होटल थी होटल से अब रवाना करके Jaisalmer ले जाया जा रहा है। हमारे साथ में एक पार्षद पत्नी जुड़ रही है। क्या किस तरीके से कहाँ जा रहे हैं आप लोग?
देखिए, ये तो हमें नहीं पता बस कहाँ जाने वाली है, बस हमें ये पता है कि बस में बैठना है।
हमारे साथ में वरिष्ठ Congress नेता पवन मेहता भी। पवन जी, क्या बाड़ेबंदी के पीछे क्या राज, कोई खतरा?
नहीं, कोई बाड़ेबंदी नहीं है। ये लोग प्रशिक्षण के तौर पे जो है इनको प्रशिक्षित किया जाएगा। हमारे जो पार्षद हैं, नवनिर्वाचित पार्षदों को जो है सिखाया जाएगा, उनको ट्रेनिंग का पार्ट जो है वो हम पूरा करने के लिए इनको एक स्थान पे लेके जा रहे हैं।
हमारे साथ आनंद पुरोहित वरिष्ठ नेता भी जुड़े। क्या आनंद जी, कैसे देखते हैं आप इसको, ये बाड़ेबंदी यहाँ से शिफ्टिंग Jaisalmer?
नहीं, पहले तो आप एक शब्द ठीक करो, बाड़ाबंदी नहीं है, ये एक परिवार के सब सदस्य हैं। और ये लोग चूंकि अब चुनाव का जो तारीख है वो थोड़ी दूर है, थोड़ा आउटिंग भी हो जाएगी और थोड़ा रिलैक्स भी हो जाएंगे, क्योंकि चुनाव में इतनी भागादौड़ी से ही आए हैं, हम लोग भी इनके साथ जा रहे हैं, तो इसका मतलब इसको आप you cannot से कि ये बाड़ाबंदी है।
तो आप देख सकते हैं उन्होंने कहा बाड़ेबंदी नहीं चला, अंदर की तस्वीर दिखाते हैं। सहयोगी भवानी सिंह आपको बस के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं कि किस तरीके से कुछ लोग आकर के जो है अंदर बैठ भी गए हैं। और आप देखिए कि अंदर जिस तरीके से जो जीते हुए पार्षद हैं उनके परिवार, क्या बाड़ेबंदी के तहत अब आपको Jodhpur से Jaisalmer शिफ्टिंग?
हाँ। क्या क्या मतलब है?
आप कितने दिन से यहाँ होटल में थे, अब तो आप Jaisalmer जा रहे हैं?
हाँ जी।
तो आप देखिए कि कहीं ना कहीं सहयोगी भवानी सिंह अंदर की तस्वीर बता रहे हैं किस तरीके से जो है वो तमाम जो है, क्या आपको लगता है किसी प्रकार को खतरा इसकी वजह से आप लोग को लेके जा रहे हैं?
नहीं, कोई खतरा नहीं है। हमारा बोर्ड बनेगा, Congress पार्टी बोर्ड बनाने जा रही है।
क्या किसी प्रकार का कोई खतरा है?
कोई खतरा नहीं है हमारे को।
तो आप जरा देखिए तस्वीरों के अंदर जिस तरीके से साफ तौर पे ये तस्वीर आपके यहाँ पे बाड़ेबंदी से अब आपको Jaisalmer ले जा रहे हैं,
हाँ जी हाँ,
क्या वहाँ क्या कोई खास वजह है यहाँ से शिफ्टिंग करने की वजह?
यही बस वोटिंग के लिए बस।
तो आप देखिए कहीं ना कहीं Congress को खतरा तो नहीं है, लेकिन क्योंकि जिस तरह आप क्या जीत करके आए हैं और अब जब परिवार के साथ या पार्टी के साथ कहाँ जा रहे हैं?
Jaisalmer जा रहा।
जी, तो खतरा तो है नहीं, फिर भी आपको यहाँ से क्यों शिफ्ट कर रहे हैं?
नहीं, कोई खतरा नहीं है, ऐसे ही।
तो देखिए कि कोई खतरा नहीं है। तो कुछ और पार्षद क्या किस तरह से आपको लगता है कोई खतरा है Congress को?
खतरा तो किसी भी तरीके से नहीं हो सकता। हम लोगों को कॉन्फिडेंस है और एक बार जो पार्टी से जुड़ गए तो फिर वापस पीछे हटना तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता।
आपको लगता है कि कुछ दिन आउटिंग हो जाएगी, एंजॉय हो जाएगा?
बिल्कुल, यही समझिए। <chuckles>
आप देखिए कि जिस तरीके से एंजॉय की बात कही जा रही है, और देखिए सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि पार्षद चुनाव को लेकर चाहे भाजपा अंबाजी में भाजपा ने पार्षदों को लेकर गया तो लगा कि इस होटल से दूर जाए, मीडिया भी आसपास आती है। सबसे बड़ी बात है राजस्थान की सरकार जब खूब सारे विधायकों के साथ Jaisalmer गई थी, वही Jaisalmer ये पार्षद जा रहे हैं। खतरा नहीं है, लेकिन खतरे से इनकार भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि जिस तरीके से सईद अंसारी की पुत्री का नाम भी चला था, लेकिन कुंती देवड़ा का जो विजन और उनके साथ में जिस तरीके से पार्षदों की अधिकता थी, उसके बाद कई तरह की बातें। नरेश जोशी हमारे साथ जुड़ गए हैं, क्या किस तरीके से आपको लगता है कोई खतरा है?
नहीं, पार्टी को किसी तरह का कोई खतरा नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर पार्षद नए चुन के आए हैं, तो आपस में अंडरस्टैंडिंग होगी। 3 दिन 4 दिन वहाँ रहेंगे तो सबका मेलजोल बढ़ेगा, सब एक दूसरे से परिचित होंगे। इसी उद्देश्य से पार्टी द्वारा हमें वहाँ ले जाया जा रहा है।
तो देख सकते हैं कि किस तरीके से वहाँ एक ट्रेनिंग का पार्ट जो है उसको दिखाने के लिए यहाँ से लेके जाते कि सामान वगैरह सब ले लिया। लगता है कि ये लोग 10 तारीख को सुबह 5:30 रवाना होंगे और 10:30 तक यहाँ पहुँचेंगे और उसके बाद महापौर को लेकर के मतदान होगा।
जी जी बिल्कुल। और राजीव, बिल्कुल आत्मविश्वास से भरे हुए ये नजर आ रहे हैं सभी प्रत्याशी जो हैं, नवनिर्वाचित पार्षद जो हैं वो नजर आ रहे हैं कि उनमें किसी तरह का भी कॉन्फिडेंस ऐसा नहीं लग रहा है कि नहीं है।
भवानी सिंह गहलोत के साथ
आपसे पूछना चाहेंगे राजीव, क्योंकि वहां पर Mayor पद के लिए जो प्रत्याशी खड़े किए गए हैं, क्या वो भी उस बस में मौजूद हैं, क्या वो भी जा रहे हैं, और कितने जो पार्षद हैं वो लोग Jaisalmer शिफ्ट किए जा रहे हैं?
हमारे साथ एक युवा नेता जुड़ रहे हैं। क्या आप कितने पार्षद सब लोग जा रहे हैं? क्या कुंती देवड़ा जो महापौर की दावेदार वो भी इसके साथ जा रही हैं?
ये फिलहाल दक्षिण के लोग जा रहे हैं। दक्षिण के अंदर हम लोग 29 पार्षद हैं और सामूहिक रूप से एक ट्रेनिंग के रूप में हम लोग एकत्रित होकर और गेट टुगेदर करने आ रहे हैं।
और फिर उत्तर के जो पार्षद है उनका क्या शेड्यूल है?
उनका हमें मालूम नहीं, अभी बड़े नेता बात कर रहे हैं आपस में और उनका भी जल्द आ जाएगा।
तो देखिए कि ये दक्षिण और उत्तर दोनों को शिफ्टिंग की तैयारी है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से पार्षदों को ट्रेनिंग की बात की जा रही है, एंजॉयमेंट की बात की जा रही है, कुछ चेंज की बात की जा रही है, तस्वीर 10 तारीख को सुबह ही साफ होगी कि आखिर क्या अड़चन थी, क्यों इनको लेके जाया गया।
जी
जी।
बिल्कुल, तो बाड़ेबंदी तो कर दी गई है, लेकिन अब ये 10 नवंबर को साफ होगा कि महापौर चुनाव कौन जीता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों सहयोगियों का।